Hello my divine family, how's you all? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे, डिवाइनली ब्लेस्ड होंगे, टोटली प्रोटेक्टेड होंगे, सेफ एंड सिक्योर होंगे। Um, आपका मेरे चैनल पर आने के लिए बहुत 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 वेलकम और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत वेलकम, बहुत बहुत थैंक यू। मेरी रीडिंग्स को सुनने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत थैंक यू। मुझे इतना एनकरेज करने के लिए, uh, मुझे मेरी रीडिंग्स को इतना इनकरेज करने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत थैंक यू। तो आज की रीडिंग भी फ्रेंड्स जनरल रीडिंग होने वाली है। आज कुछ लोगों की एनर्जी को चैनलाइज करेंगे जो अपनी लाइफ में कुछ चीज़ों को लेके थोड़े स्टक हैं। बेसिकली उन चीज़ों के बारे में हम देखेंगे कि अपकमिंग डेज़ में उनके लिए क्या आने वाला है, ठीक है, या फिर कोई नई अपॉर्चुनिटी या कोई नया प्रपोजल उनकी लाइफ में आने वाला है या कोई सडन चेंज जो उनकी लाइफ में आने वाला है, आज हम वो चेक करेंगे, ठीक है। तो टैरो से देख लेते हैं मैसेजेस, क्या मैसेजेस आ रहे हैं, ठीक है। तो एनर्जी चेक करेंगे हम। The moon card, nine of swords, the devil, कोई मून मैजिक हुआ है, कोई स्पेल वर्क हुआ है आपके ऊपर। ओ God, who is this person? Eight of cups, ten of swords, four of cups, page of cups, knight of cups. Okay, मैं ये भी लूँगी, ठीक है। तो देखिए, कुछ ऐसे लोग हो सकते हैं जिनकी लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स एक साथ आई हैं, बहुत कुछ एक साथ हो गया है उनकी लाइफ में, ठीक है। ये जो अभी सडन ही जो अभी मून गया है, न्यू मून आई थिंक, तो उस पर किसी ने आपके ऊपर ब्लैक मैजिक किया है।
डेविल की एनर्जी आई है। ऑफ कोर्स कोई एंटिटी साथ में अटैच करने की कोशिश की गई है आपके साथ, कुछ तो किसी ने किया है और बहुत ही डेविलिश एनर्जी, बहुत ही नेगेटिव एनर्जी प्रोजेक्ट की है आप लोगों के ऊपर। ये किसी ने बहुत ही ज़्यादा जलन के कारण किया है, पॉसिबली आपको बहुत ज़्यादा आगे बढ़ता हुआ देखकर कुछ लोगों को बहुत प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है। तो वो आपको अच्छे से नहीं देख सकते, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा मुझे लगता है कि अवेयर होकर रहने की ज़रूरत है। थोड़ा सा अपने एनर्जी को क्लींस करते रहिए, मेडिटेशन करते रहिए, घर की एनर्जी को क्लींस कीजिए, ख़ुद को क्लींस कीजिए, अपनी जो ज्वेलरी है उसे पहन कर रखिए, जो भी ब्लैक मैजिक रिमूवल होता है, ठीक है। और सबसे बड़ी चीज़ कि डिवाइन के साथ अपना कनेक्शन बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रखिए। किसी भी तरह के नेगेटिव थॉट्स अपने मन में मत आने दीजिए, क्योंकि नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स का कार्ड आया है, ये इस वक्त आपकी एनर्जी हो सकती है या करने की कोशिश की गई है, ठीक है। तो कोई बहुत ही डेवल पर्सन है जिसको बिल्कुल आपका अच्छा दिखना, आपका ग्रो करना या आपका कुछ भी अच्छा करना बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा। आपको पैसा कमाते हुए देखकर या अच्छी एनर्जी में देखकर उन्हें बहुत प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है। तो ये जो इस साइकिल में है ना, किसी ने ये मैं दिखा देती हूँ, ये मून मैजिक किया है अभी जो रिसेंट नाइन और टेन को मून गया है, न्यू मून, और उसमें ये डेविल है, यानी कि किसी ने बहुत ही डार्क मैजिक किया है आपके ऊपर, बहुत हैवी मैजिक किया है आपके ऊपर। और किसी तरह की जो है आपकी सिचुएशन को बेसिकली ख़राब करने की कोशिश की गई है, आपकी जो भी अभी का जो समय है उसको ख़राब करने की कोशिश की है किसी ने। और यहाँ पर जो है ना टेन ऑफ स्वॉर्ड्स का कार्ड है, किसी तरह का धोखा, ये कोई ऐसा पर्सन है जिसको आप बहुत अच्छे से जानते हैं, आपकी बातचीत होती है इनसे और ये जो है आपकी फुल इन्फॉर्मेशन अपने पास रखते हैं। मतलब कोई ऐसा पर्सन है जो आपके या तो नोन पर्सन है या फिर आपके एनर्जी में अटैच है ये पर्सन, आप जानते हैं इनको, ये आपके नियर अबाउट कोई पर्सन है, <clears throat> ठीक है। आपसे मे बी टेलीपैथिकली ये कनेक्टेड हों, जानते हों आपको, आप इनको जानते हैं, आप अपनी इन्फॉर्मेशन देते हैं इनको और आपसे ये कनेक्टेड हैं, आपको मे बी सोशल मीडिया पर देखते हैं ये, लेकिन आपको ढूंढते रहते हैं हर जगह कि अब आप क्या नया कर रहे हैं, अब आप नया क्या कर रहे हैं, अब आप क्या बना रहे हैं, अब आप क्या क्रिएट कर रहे हैं। पूरी इन्फॉर्मेशन है इनके पास और उस इन्फॉर्मेशन को लेकर ना ये बिल्कुल जेलस हैं, ये बिल्कुल भी खुश नहीं है आपकी इस चीज़ को लेकर, ठीक है। तो अभी ये जो है आपकी सिचुएशन ऐसी है, तो जो है आपको किसी भी तरह से घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये एनर्जी जो कि मुझे समझ में आ रहा है ये बैकफायर हो चुकी है ऑलरेडी और किसी ने बहुत बहुत हैवी मैजिक आपके ऊपर प्रोजेक्ट किया है, ठीक है। और आप जो हैं ऐसे सिचुएशन में है कि आपकी लाइफ में ऑलरेडी बहुत कुछ है, आप बहुत खुश हैं, ब्लेस्ड हैं, डिवाइन आपके साथ है, डिवाइन का फुल प्रोटेक्शन है आपको, डिवाइन आपको बहुत कुछ दे रहे हैं, देना चाह रहे हैं। बट आप जो है ना किसी तरह के इमोशनल ट्रॉमा में आ गए हैं या फिर किसी तरह का कोई ऐसी चीज़ है जो आप उस चीज़ से आगे बढ़ने रहे हैं, आपने मूव ऑन कर लिया है कि नहीं मैन ऐसा नहीं करना है, आपको डिवाइन के साथ कनेक्टेड रहना है, किसी भी तरह के झगड़े या पछड़ों में आपको इन्वॉल्व नहीं होना है बेसिकली, ठीक है। और ऑलरेडी आप ब्लेस्ड हैं और जो भी मैजिक वगैरह हुआ है ये जो कि मुझे नज़र आ रहा है बैकफायर हो चुका है, बट फिर भी मैं आपको जो सजेस्ट करूँगी कि आप अपनी एनर्जी को क्लेंस कीजिए। बहुत Heavy Black Magic किसी ने किया है, बहुत Heavy Black Magic है, कुछ तो आपको ज़रूर फील हुआ होगा या कोई चीज़ आपको ज़रूर रियलाइज़ हुई होगी, आपके साथ किसी ने कुछ ना कुछ अटैच करने की कोशिश की है, या फिर जहां आप रहते हैं उन लोगों के साथ या आपकी जो भी घर है उसमें किसी ने कोई नेगेटिव एनर्जी प्रोजेक्ट की है। तो मेरे अकॉर्डिंग आप जो है घर को क्लींस कीजिए, अपनी एनर्जी को क्लींस कीजिए, जो कुछ भी है वो बैकफायर हो जाएगा, आप सब कुछ उसको बैकफायर कीजिए, डिवाइन के साथ कनेक्ट रहिए, मेडिटेशन कीजिए, ठीक है। आप ऑलरेडी ब्लेस्ड हैं, आपके पास बहुत कुछ है, ईश्वर ने आपको दिया है, लेकिन ईश्वर आपको कुछ और भी देना चाह रहे हैं, ठीक है। बट आप जो है अपने हार्ट को क्लोज करके बैठे हुए हैं, अपने दिल को खोलिए और welcome कीजिए न्यू बिगनिंग का। कोई न्यू प्रपोजल आपकी तरफ आ रहा है, कोई प्रीमेच्योर पर्सन मुझे नज़र आ रहा है, हो सकता है कि इस तरह के मैजिक में उनका भी कुछ इन्वॉल्वमेंट है। ये कोई आपका एक्स हो सकता है जो पॉसिबली आपसे जो है एज में थोड़ा सा कम मुझे नज़र आ रहा है। और कोई न्यू पर्सन है जो कि मैच्योर पर्सन है, उनकी एनर्जी मुझे ठीक नज़र आ रही है, है ए, मतलब ठीक ठाक एज होगी, पॉसिबल है कि आपकी एज से सिमिलर एज हो सकती है, थर्टी हो सकती है नियर अबाउट, और उससे थोड़ा कम या ऐसा कुछ हो सकता है। बट ये पर्सन ना, ये जो है ये मुझे प्री मेच्योर नज़र आ रहा है और आपको जो भी अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है अब लाइफ में, आपको उसको जो है बहुत ही वाइसली ग्रैब करना है, आपको छोड़ना नहीं है उस चीज़ को, ठीक है। जो आपको मैं समझा रही हूँ आप प्लीज़ उस चीज़ को ध्यान से सुनिए। आपकी तरफ कुछ बहुत ही बड़ा जो है डेस्टाइंड कुछ चीज़ आपकी तरफ आ रही है जिसको किसी ने ब्लॉक करने की कोशिश की है, आपको डिवाइन ब्लेसिंग दे रहे हैं, उस ब्लेसिंग को किसी ने रोकने की कोशिश की है। किसी का बहुत ही गंदा, बहुत घटिया ये जो चीज़ किसी ने प्रोजेक्ट की है ना, ये आपकी भाग्य को किसी ने बेसिकली रोकने की कोशिश की है। बट क्योंकि आप ऑलरेडी ब्लेस्ड चाइल्ड हैं तो आप एक क्वीन की तरह हैं। देखिए जो बॉटम ऑफ the deck की एनर्जीज थी ना, ये वो है, और आप एक क्वीन की तरह हैं, जीत आपकी ही होगी, ईश्वर आपके साथ है, ठीक है। किसी तरह का जो है वर्क प्रपोजल आपकी तरफ है, किसी तरह की शादी का कोई प्रपोजल है, कोई शादी का आ, मेरे ख्याल से आपकी लाइफ में आ सकता है। आप इस वक्त ना हाई प्रिस्टेस की एनर्जी में हैं, ऑलरेडी इंट्यूटिव हैं, अपनी इंट्यूशंस पर बिलीव कीजिए। इस वक्त आपकी जो भी इंट्यूशंस आपको बोलती हैं वही आपको करना है, क्योंकि जो भी आपके इंट्यूशंस में चल रहा है वो सही होगा। आप खुद पर विश्वास रखिए, अपनी एनर्जी को चेक करते रहिए, उसे क्लींस करते रहिए, चीज़ों को जो है क्लीन अप करते रहिए, ठीक है।
और अपनी अपॉर्चुनिटीज़ पर, अपनी ब्लेसिंग्स पर फोकस कीजिए। जो भी ईश्वर आपको दे रहे हैं उससे मुंह मत मोड़िए। आपको वो सब कुछ आपका है, आपका डेस्टाइंड है, आपका हक है, आपको मिलकर ही रहेगा। आपको उसे जाने नहीं देना है, आपको उसको, उन ब्लेसिंग्स को आपको जो है बेसिकली रिसीव करना है। रिसीविंग मोड में रहिए। आपको जो है ध्यान नहीं देना बेकार की चीज़ों पर या कोई कुछ कर रहा है तो, ठीक है। टाइम प्रेडिक्शन का मैसेज ले लेते हैं कि टाइम आपको क्या ब्लेसिंग्स दे रहे हैं या फिर कितना टाइम और लग जाएगा इन सभी चीज़ों में। मैं टाइम प्रेडिक्शन में से ले लेती हूँ कुछ मैसेजेस की आपकी जो है कितना टाइम बेसिकली इन चीज़ों में लग जाएगा, ठीक है। कितना टाइम जो है आपको लग जाएगा इन चीज़ों में, आ, कितना टाइम और मेरे व्यूअर्स को प्लीज़ एंजल बताइए कि वेट करना पड़ेगा, क्योंकि ऑलरेडी कोई पीछे पड़ा हुआ है, बहुत बदतमीज़ कोई, ठीक है। Next couple of months, okay, तो अपकमिंग जो भी मंथ्स हैं इसमें आपको कुछ बहुत बड़ा मिलने वाला है। ध्यान रखिएगा अपनी एनर्जीज़ का। विद इन थ्री मंथ हो सकता है, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है कि कुछ आपको की तरफ बहुत जल्दी आने वाला है, सून, ठीक है, सून का कार्ड है, ओके। तो within three to six month आपकी लाइफ में कुछ बहुत ही मेजर शिफ्ट होने वाला है। आप जो है अपनी एनर्जी को चेक करते रहिए और किसी भी तरह की नेगेटिव थॉट पैटर्न से, किसी भी तरह की नेगेटिविटी से दूर रहिए, इस तरह के लोगों से दूर रहिए। बेसिकली मैं एंजल्स के अफर्मेशन में से ले लूँगी कुछ कार्ड्स। तो आपकी लाइफ में जो है ना बहुत जल्दी कुछ कुछ चीज़ें होने वाली हैं जो लोगों से बर्दाश्त नहीं हो रहा। मे बी लोग जो हैं, जो आपके जो हिडन एनिमीज़ हैं, जो जलते हैं आपसे, तो वो आपको सोशल मीडिया पर स्टॉक कर रहे हैं, देख रहे हैं आपको, और आपकी हर मोमेंट पे उनकी नज़र है। तो थोड़ा सा अवेयर रहिए, क्लेंस करते रहिए। ऑलरेडी बैकफायर तो हो चुका है, भगवान आपके साथ हैं और आपका भाग्य का आपको मिलकर ही रहेगा, किसी और को नहीं मिलेगा। लोग खाना चाहते हैं आपके भाग्य को, बेसिकली एड़ा बनकर पेड़ा खाना है किसी को, बट आप ऐसा मत होने दीजिएगा, ठीक है। एंजल्स क्या कहना चाहते हैं आपको, क्या बता रहे हैं कि आपको क्या करना चाहिए। बैलेंस, ओके, अपनी लाइफ में बैलेंस लेकर आइए। आपको बैलेंस की ज़रूरत है। I am centred and balance in all area, okay. अपनी लाइफ के हर एक एरिया से आपको बैलेंस क्रिएट करने के लिए कहा जा रहा है। हर तरफ से बैलेंस अपने जो है लाइफ में रखिए, ठीक है। बैलेंस्ड रहिए, किसी भी तरह से ना ज़्यादा उदास, दुखी और परेशान होना है आपको, ना कुछ होना है, ठीक है। आ, एक कार्ड और ले लेते हैं। Faith, I have faith and trust in the universe and my path. तो आपको जो है यूनिवर्स के ऊपर फेथ रखना है, भरोसा रखना है, विश्वास रखना है। आपको अपने ट्रस्ट को जाने नहीं देना है। मेडिटेशन करते रहिएगा, क्लेंजिंग करते रहिएगा, ईश्वर के साथ खुद को जोड़े रखिएगा।
Forgiveness, I release all grudges and forgive myself and others. Okay, तो आपको अपने अंदर किसी भी तरह के ग्रजेस नहीं रखने, किसी भी तरह की नफ़रत को नहीं पालना है। अगर आपको पता भी चल जाता है कि आपके एनिमीज़ कौन हैं तो आप प्लीज़ उनको जो है ईश्वर के हवाले कर दीजिएगा, ठीक है। इससे ये होगा कि आपके जो एनिमीज़ हैं आप उनके साथ उतना कुछ नहीं कर पाएंगे, आप उनको उनके कर्मा का फल नहीं दे पाएंगे। गॉड उनको उनके कुकर्मों का फल बहुत अच्छे से दे लेंगे, और जो कि चल भी रहा है, जो कि मुझे नज़र आ रहा है, ठीक है। तो मे बी ये उनकी एनर्जी हो सकती है, बैकफायर हो गया तो वो बहुत बुरी परिस्थितियों में हैं अभी, वो ऐसी परिस्थितियों में हो सकते हैं, ठीक है। बट आप जो है ना रिसीविंग मोड में हैं, आपकी लाइफ में बहुत कुछ अच्छा होने वाला है और हो रहा है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको रिसीविंग मोड में रहना है, इंट्यूटिव रहना है, ईश्वर के साथ कनेक्टेड रहना है और पेशेंस रखना है। I trust divine timing of the universe and practice patience. Okay, तो आपको अपने पेशेंस पर पूरा पूरा यकीन रखना है। बाकी ईश्वर की तरफ से आपको बहुत सारी ब्लेसिंग्स मिल रही हैं, बहुत सारी अच्छी चीज़ें मिल रही हैं, ठीक है। आप अपने फेथ को डिवाइन से मत हटाइए, पेशेंस रखिए, जो भी होगा अच्छा होगा, जो भी चीज़ें हो रही हैं वो अच्छे के लिए हो रही हैं। पॉसिबल है कि भगवान आपको जो भी आपका लॉस हुआ या जो भी किसी ने छीनने की कोशिश की है, आपकी किस्मत को खाने की जिसने कोशिश की है, तो उसको उसके कुकर्म का फल जो है मिलना स्टार्ट हो गया है, उसका उसने अपना कबाड़ा कर लिया है ऑलरेडी। बट आप जो है रिसीविंग मोड में रहिए, फेथ में रहिए और विश्वास कीजिए, क्योंकि ईश्वर आपके हक का किसी को खाने नहीं देंगे, ठीक है। तो ये एनर्जी निकल कर आई है। स्टे प्रोटेक्टेड, अवेयर रहिए और मेरी तरफ से बहुत सारा गुड लक और गॉड ग्रेस, बहुत सारी ब्लेसिंग्स आपको। आप सेफ रहें, सिक्योर रहें अपने घर में, क्लिनजिंग करते रहिएगा, अपनी ज्वेलरी को अपने साथ रहिए रखिएगा, ठीक है। आ, तो आज की रीडिंग्स तो कुछ ऐसी ही थी। आ, मैं कुछ चैनल्ड मैसेजेस ले लेती हूँ जो डिवाइन आपको देना चाहते हैं, ठीक है। चैनल्ड मैसेजेस ले लेंगे जो कि आपके लिए देख लेते हैं कि क्या मैसेज डिवाइन से आ रहे हैं, डिवाइन आपको क्या देना चाहते हैं। Okay, karma backfire, I already told you. Thank you divine, thank you God, thank you God, thank you, thank you so much. Karma backfire हुआ है, जिसने ये गंदी हरकत की है उसको उसके कर्म का फल जो है साथ साथ ही मिल गया है। आप देखेंगे शायद कोई नियर अबाउट आपके बीमार हो सकता है या किसी को कोई किसी तरह की कुछ ना कुछ चीज़ उसके साथ ज़रूर हुई है, ठीक है। बहुत प्यास लग रही है मुझे, तो शायद कोई प्यासा है आप लोगों में से, पानी पीजिए please. Divine is protecting you to wrong person. Okay, तो ये कोई आपका एक्स हो सकता है या फिर कोई ऐसा पर्सन जिसको आप पहले से जानते हैं, आपका एक्स हो सकता है, या फिर आ, कोई ऐसा पर्सन जिसने आपको प्रपोजल दिया हो, आपने एक्सेप्ट नहीं किया है, उस पर्सन ने आपके ऊपर किसी तरह का ब्लैक मैजिक किया है, ठीक है।
तो आप जो हैं अपनी एनर्जी में रहिए। ओके, ये कार्ड ब्लैंक आया है, ये आपके लिए है, मैं अभी सोच ही रही थी। ये जो है ना डिवाइन की तरफ से आया है, ये आपकी डेस्टिनी, आप जो भी मैनिफेस्ट करेंगे डिवाइन से इस टाइम पे जो भी मांगेंगे वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो इस वक्त जो है ना आप मतलब ईश्वर की बहुत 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 कृपा है आपके ऊपर। आप जो भी मांगेंगे ईश्वर से इस वक्त वो आपको मिल सकता है। इस पर आप कुछ भी लिख सकते हैं, आप जो चाहें लिख सकते हैं, वो मिल जाएगा आपको, ठीक है। आ, कुछ और मैसेजेस ले लेते हैं आप। Okay, time is changing, things are changing, ठीक है। तो टाइम चेंज हो रहा है, चीज़ें आपके लिए बदल रही हैं, आपको जो है किसी भी तरह के डाउट में नहीं पड़ना है। बहुत ही ज़्यादा बहुत अच्छे से आप चीज़ों को मैनिफेस्ट कर सकते हैं। रिसीविंग मोड में है, ईश्वर आपके साथ है। Okay, double one double one God is, ठीक है, डबल वन डबल वन। तो God is planning something good for you, it may job, may be marriage और मे बी ब्रेक थ्रू। तो आपकी लाइफ में गॉड जो है कुछ बहुत बड़ा क्रिएट करने वाले हैं। डबल वन डबल वन की एनर्जी है, कुछ बहुत बड़ा देने वाले हैं आपको। मे बी कोई जॉब हो सकती है, मैरिज हो सकती है, या कोई बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू हो सकता है, कोई मेजर कॉन्ट्रैक्ट भी हो सकता है बेसिकली आपकी तरफ, जो आपकी तरफ बहुत तेज़ी से आ रहा है, ठीक है। आ, एक और ले लेते हैं, दो मैसेजेस और ले लेते हैं। Stop stressing, something beyond your wildest dream is about to enter your life. Okay, stop stressing, आपको किसी भी तरह का स्ट्रेस नहीं लेना है। जो डिवाइन है आपको प्रोटेक्ट भी कर रहे हैं और आपको कोई ऐसा ड्रीम जो आपका बहुत बड़ा सपना था, कुछ ऐसी चीज़ जो आप सोच रहे थे काफ़ी लंबे समय से करने के लिए, बट वो बहुत बड़ा था, आपको लगता था शायद वो नहीं होगा, तो वो अब होने वाला है। आपको जो है डिवाइन ने ब्लेसिंग्स दे दी हैं कि आपकी लाइफ में अब जो भी कुछ है वो होने वाला है। God is watching everything. Okay, भगवान सब कुछ देख रहे हैं, तो उन पर छोड़ दीजिए। उनके कर्मों का फल जिन लोगों ने आपके साथ कुछ बुरा करने की कोशिश की है उनको मिल रहा है, स्टार्ट हो चुका है। Lots of money sources coming. Okay, बहुत सारा पैसा आपके पास कमाने के तरीके आ रहे हैं बेसिकली, ठीक है। आपके पास बहुत कुछ आ रहा है, तो आप हर वक्त ग्रेटिट्यूड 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 की एनर्जी में रहिए। ईश्वर को हर समय thank you बोलते रहिए, क्योंकि ईश्वर आपको बहुत कुछ दे रहे हैं, ठीक है। तो मे बी ये चीज़ हो सकती है कि इसको ग्रो करते हुए लोगों को आपको देखकर तकलीफ़ हो रही है, आपको उनकी तकलीफ़ों से दूर खुद को हटाना है, ठीक है। आप अपनी पॉजिटिव एनर्जी में रहिए, पॉजिटिव वाइब्स में रहिए। कोई आपके साथ कुछ गलत करता है, आपको आपको नहीं करना है उनके साथ गलत, आपको सही रहना है, ठीक है, क्योंकि आप बहुत रिसीविंग मोड में हैं। हर वक्त thank you बोलते रहिए गॉड को और ब्लेस्ड रहिए, ठीक है। I hope आप सब लोगों को मेरी रीडिंग अच्छी लगी होगी और इसी के साथ इस रीडिंग को कंक्लूड करते हुए मैं आप लोगों से अलविदा लेती हूँ। कल फिर मिलेंगे। Thank you so much.